हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel EPF and ESIC expert में। दोस्तों, मैं देख रहा हूँ काफ़ी टाइम से आप सभी लोग ईपीएफ एम्प्लॉयज़ काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं और उनकी जो kyc है वो पहले से अप्रूव तो है, लेकिन जब वो एक क्लेम फॉर्म भरने के लिए जाते हैं तो उनकी जो kyc है वो ऑनलाइन रिजेक्ट दिखा देता है और जब वो फॉर्म भरने के लिए जाते हैं तो वहाँ हमें देखने को मिलता है invalid KYC, please update new bank KYC। तो दोस्तों, आखिर ये ऐसा क्यों हो रहा है और ईपीएफ ऐसा क्यों कर रहा है? क्योंकि हम पहले से ही अपनी kyc approve करा चुके हैं, फिर भी हमें ये दिक्कत क्यों आ रही है? तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा उसका Solution. Solution जानने के लिए आपको ये इस वीडियो को पूरा देखना है एंड तक, और इसमें आपको एक एक स्टेप बताऊंगा कि आपको क्या-क्या करना है। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ यार आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ ईपीएफ और ईएसआईसी से रिलेटेड वीडियो आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों, मैं आपको लेकर चलता हूँ डेस्कटॉप की स्क्रीन पर और वहाँ हम जानेंगे क्या है इसका Solution. दोस्तों, अभी हम आ चुके हैं ईपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पर और यहाँ पर हमें यूएन नंबर और पासवर्ड डालना है, उसके बाद कैप्चा करके लॉगिन करना है। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से जाकर आप इसे डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। दोस्तों, अभी हमने यहां पर अपना यूएन नंबर लॉगिन कर लिया है। दोस्तों, अब ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि इस यूएन नंबर की kyc पहले से अप्रूव्ड थी, लेकिन अब जब हम ऑनलाइन क्लेम फॉर्म सबमिट करने के लिए जाते हैं तो यहाँ पर हमें दिखाता है please update your latest bank account number. दोस्तों, जबकि हमारी तो kyc पहले से ही अप्रूव्ड थी और ये ऐसा ऑप्शन हमें देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों, इसमें आपको घबराने की कोई बात नहीं है, बहुत सारे एम्प्लॉयज़ के पास ऐसा ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। तो दोस्तों, आपको क्या करना है, आपको जाना है सीधे मैनेज वाले ऑप्शन में और यहाँ पर सिलेक्ट करना है kyc। दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे kyc तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपकी पहले जिस अकाउंट से kyc approved थी आपको उस अकाउंट की kyc यहाँ पर नहीं करनी है, आपको कोई नया अकाउंट नंबर ओपन करा के यहाँ पर उसकी kyc करनी है। अगर आपके पास नया अकाउंट नंबर पहले से ही है तो बहुत अच्छी बात है, आप उसकी यहाँ पर kyc कर सकते हैं। दोस्तों, क्या होता है कि आप दोबारा से वही अकाउंट नंबर की अगर kyc करेंगे तो यहाँ पर आपका जो kyc है वो रिजेक्ट कर दी जाएगी और रीज़न लिखकर आएगा reject due to name mismatch. तो दोस्तों, हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, हमें एक नया अकाउंट ओपन कराना है और उसकी kyc यहाँ पर अप्रूव करानी है। दोस्तों, आपको इस तरीके से ये सब प्रोसेस करना है, तभी आप अपना ईपीएफ का जो क्लेम फॉर्म है वो आसानी से भर सकते हो। अगर आप ये सब नहीं करोगे तो आपको ऐसे ही प्रॉब्लम आती रहेगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको एक एक स्टेप अच्छे से समझ में आया होगा। और दोस्तों, आप ये वीडियो को अपने भाइयों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तों बेल आइकन को आप जरूर प्रेस करें, जिससे जो भी नई नई अपडेट्स है वो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिलती रहेगी। धन्यवाद, जय हिंद।